हेलो दोस्तो इस वीडियो में आप देखेंगे कि जो हमारे पास वायल सील होता है गिर बोक्स का उसको हम कैसे चेंज करते हैं और यदि आपके पास इस टाइप का मतलब वायल सील नहीं भी लगा हो तो आपको कैसे मालूम करेंगे कि इसमें कितने नंबर का वायल सील लगने यह भी आपको बताने वाले इस वीडियो में देखेंगे इसको पता करने के लिए क्या करना होगा तीन चीजिस में नाप लो एक तो सबसे पहले इसका इनर डाया इनर डाया मतलब कि यह वाला जो साफ्ट लगने वाला जी साफ्ट पर चड़ने वाला वायल सील इसका नाप चल जाएगा और एक लास्ट का डाया ना पलो यहां से यहां तक का तो यह साइज मिल जाता है अब इसमें साइज ना फोके तो क्या है इसमें देखो यह पर है 60, 90 और 8, 60 हो गया वह बोर साइज हो जाएगा और 90 हो जाएगा बाहर की गुलाई और 8 हो गया बुइद लो इसके मुटाई, हाँ, यही चीज़ है, जैसे शुरुवात से दिया हुआ ना, यहांपर 60, 90 और 8, इसका मतलब है कि जो पहला दिया हुआ है इसका अंदर का साइज ह मृटाई कि यही तीनों चीज मालुम कर लिया ना तो आराम से कि यहां पर भी लगा हो उस जगह पर उसका आइल सिल का नंबर ुसमें लगा के लगा जाuenगे तब पीन्द करना है अब हमकिए इस फिटन करना है और को इसको लगाना है सबसे प 되면 थोड़ा从 ग्रिस लगाएंगे इसकbelsा तरफ ने तुर्भा थोरा ही पिता की हमारा जो वाहल है तेल है हो बाहर क्यों नीकले एक चीज और इसका अंदर में भी लगा देंगे क्योंकि जो को है इसका बचा हुआ इस कोर को बचा कर रखना है यही जो है यही बचा कर रखता है इसका ताकि यह जो साप्ट गुमता है इसमें तो यह एकी जगा रहता है ना यह की जगा फिक्स हो जाता है और यह रोटेट करता रहता है तो इसमें आपको ग्रीस लगा के ही लगाना रहता है ताकि लंबा समय लगाने से पहले आप देख लेंगे कि इसमें कहीं से बाबरी वेगरा नहीं आना चाहिए क्योंकि इसमें कहीं पर बाबरी आ गया होगा कहीं ठोकने पीटने में तब भी आपका आईलसील तुरंत कट जाएगा इस साप्ट के उपर भी ग्रिस लगाना होता है ताकि आराम से यह स्लाइड होके चला जाए तो लगा इस पर ग्रिस लगाना से क्या होगा कि जो वाइलसील है वाइलसील कटेगा नहीं जल्दी को दिन तक स्मूथली बहुत अच्छा से चलता रहे गए है एसे नहीं बैठा ना कि या करना होता इसमें इस नहीं बैठा तो हलका हलका इसको इससे कर दोगे त्यांव से तैब बैठ बैड़ जांगे रहाम से 3 म से इसको जगह च्होड़कर रखना चाहिए है चुले दबाव इसको थोड़ा हलक हलका दबाते जाओ देगा सील को कभी भी डारेक्ट यह लोहेवला हैमर्स नहीं मारें क्योंकि यह जैसी से ठोकेंगा तो यह कटना इस्टार्ट हो जाएगा इसके लिए आता है लगणी का यह प्लास्टिक का उसका उच करेंग दबा करको जोड़ से इसको बराबर करके छोड़ देना है हो गया चलो करें यह इस टाइप से वाइल सिल बठाए देखेंगे पूरा कोर यह पकर कर रखेंगे तो यह जल्दी खराब नहीं होता है अब दूसरी साइड में फिटिंग करना होगा इसको पलटो तो उस तरफ आपने क्या देखा था कुदर वाइल सिल निकाल कर रखा था ताकि आपको समझ में आया कि इसका जो नंबर है नंबर कैसे कैसे मेजर करके इसका व बाहर फेकना है और यहां पर भी नए डालेंगे और इसी तरह से किसी भी आयल सिल का या कहीं का भी हो तो उसको आप चेंज कर सकते हैं और उसका नंबर का पता कर सकते हैं दोस्ते वीडियो पसंद्द प्लेज वीडियो का लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हैं